नमस्कार, आप देख रहे हैं Livecities और मैं हूं आपके साथ रुचिका राज। Bihar Board की तरफ से इंटरमीडिएट की परीक्षा लेने की तिथि निर्धारित कर ली गई है। आपको बता दें कि एक तारीख से लेकर 14 फरवरी तक इंटरमीडिएट की परीक्षा की तिथि निर्धारित की गई है और इसे लेकर के पूरी तैयारी भी Bihar Board की तरफ से की जा रही है। वहीं छात्रों की बात करें तो समय बहुत कम है और छात्रों में भी इसका जोश दिख रहा है। छात्र भी तैयारियों में जुटे हैं क्योंकि एक महीना बस बचे हैं और एक महीने के बाद इंटरमीडिएट की परीक्षा शुरू हो जाएंगी। अब इसे लेकर के प्रशासन की तरफ से क्या कुछ तैयारियां की गई हैं, क्योंकि कोरोना भी है और कोरोना में कैसे परीक्षा ली जाएंगी उसके बारे में भी आज हम आपको बता देते हैं। आपको बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा आयोजित की जाने वाली इंटरमीडिएट परीक्षा 2022 को लेकर प्रशासनिक तैयारियां चल रही हैं। जिले के छात्र छात्राओं ने तैयारी तेज कर दी। महज एक महीने बाद ही इंटर की मुख्य परीक्षा शुरू हो जाएंगी। Bihar Board ने एक से लेकर चौदह तक इंटर की परीक्षा लेने की तिथि निर्धारित भी की है। इसलिए समय कम होने को देखते हुए छात्र छात्राओं की तरफ से कड़ी मेहनत की जा रही है कि परीक्षा की तैयारियां की जा रही है कि अच्छे से वो इस बार अपनी परीक्षा को दे सके। वहीं बताएं कि सेल्फ स्टडी कोचिंग व इंस्टीट्यूट के सहारे पढ़ाई की जा रही है। बता दें कि कोरोना काल के कारण काफ़ी दिनों तक शैक्षणिक संस्थान के बंद रहने से छात्रों का सिलेबस पूरा नहीं हो सका है, इसलिए अब छात्र छात्राएं सबसे पहले सिलेबस पूरा करने में जुट गए हैं। वहीं जिला शिक्षा विभाग द्वारा भी छात्रों का सिलेबस पूरा करने के लिए क्रैश कोर्स का संचालन किया जा रहा है। डीईओ संजीव कुमार ने बताया है कि इंटर परीक्षा 2022 के लिए सेंटर चयनित कर लिया गया है। बोर्ड द्वारा भेजी प्रतियोगिक परीक्षा की सामग्री संबंधित शैक्षणिक संस्थानों को उपलब्ध करा दी गई है। जिला प्रशासन व शिक्षा विभाग द्वारा संयुक्त रूप से इंटर परीक्षा के लिए सेंटर चयनित कर लिए गए हैं। यहाँ दो शिफ्टों में परीक्षा आयोजित की जाएंगी। पहली शिफ्ट की परीक्षा सुबह साढ़े नौ बजे से दोपहर के बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक होगी। वहीं दूसरी शिफ्ट की परीक्षा एक बजकर पैंतालीस मिनट से पाँच बजे तक होगी। पेपर तीन घंटे का होगा। इसके अलावा परीक्षार्थी को पंद्रह मिनट का अतिरिक्त कुल ऑफ टाइम दिया जाएगा। कुल ऑफ टाइम के दौरान छात्र प्रश्न पत्र पढ़ सकते हैं। इस दौरान उन्हें उत्तर लिखने की अनुमति नहीं होगी। आगामी 10 जनवरी से इंटर की प्रतियोगी परीक्षा शुरू हो जाएंगी। प्रतियोगी परीक्षा लेने वाले छात्र छात्राएं इसमें शामिल होंगे। जिले के संबंधित प्लस टू स्कूलों व कॉलेजों में ही प्रतियोगी परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। संस्थान के प्रधान की देखरेख में प्रतियोगी की परीक्षा ली जाएंगी। जिला शिक्षा विभाग द्वारा संबंधित संस्थानों को बोर्ड द्वारा भेजी प्रतियोगी परीक्षा की सामग्री उपलब्ध करा दी जाएंगी। तो इस तरीके से अब सारी तैयारियां प्रशासन की तरफ से भी कर ली गई हैं, क्योंकि बड़े पैमाने पर छात्र परीक्षा देते हैं और इस कोरोना भी है तो कोरोना को मद्देनज़र रखते हुए कि कोरोना का संक्रमण भी ना बढ़े और परीक्षा भी समय से ले ली जाए, तो सरकार की तरफ से भी तैयारियां की जा रही है। वहीं छात्रों का भी अब जोश दिख रहा है, वो भी अपनी पढ़ाई लिखाई में जुड़ गए हैं, क्योंकि कोचिंग संस्थान बंद थे, स्कूल बंद थे, जिस वजह से सिलेबस कंप्लीट नहीं हो पाया है। तो सेल्फ स्टडी ही अब एक ज़रिया बचा है जिसके द्वारा छात्र पढ़ाई कर सकते हैं। तो छात्र भी अपनी तैयारियों में जुटे हैं और प्रशासन भी अपनी पूरी तैयारियों में जुटा है कि अच्छे से सारी परीक्षाएं हो जाएं और कोई ज़्यादा दिक्कत ना हो। और आज नववर्ष है, यानी कि न्यू ईयर है, तो आप सभी दर्शकों को हैप्पी न्यू ईयर। और भी ऐसे ही खबरों के लिए Livecities के साथ बने रहिए। अगर आपने हमारे चैनल Livecities को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर लें। अगर आप हमें Facebook पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लें और आप हमें Twitter हैंडल पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।